उम्मीद के कदम जब बढ़ते हैं तब स्याह अंधेरे में भी दिखती है रोशनी की किरण, जो फैला देती है उजियारा। एक मई दो हज़ार सोलह जब प्रधानमंत्री Narendra modi ने की थी ऐसी ही एक सुबह की शुरुआत Pradhan Mantri Ujjwala Yojana के द्वारा। इस योजना के तहत पांच करोड़ महिलाओं तक मुफ्त गैस सिलेंडर पहुंचाने का रखा गया था लक्ष्य।
उस पीड़ा को जी करके आया हूं और इसलिए मुझे मेरी इन गरीब माताओं को इस कष्टदायक जिंदगी से मुक्ति दिलानी है।
उज्ज्वला से न सिर्फ स्वास्थ्य बल्कि ईंधन के पैसों में भी होती है बचत। बचता है परिवार तथा अन्य कार्यों के लिए समय, जिससे आर्थिक गतिविधियां करके भी महिलाएं हो रही हैं सशक्त। विश्व स्वास्थ्य संगठन समेत कई संस्थानों ने भी इस योजना की प्रशंसा की, क्योंकि इससे पर्यावरण और महिलाओं दोनों की सेहत सुधरी। धीरे धीरे करोड़ों महिलाओं की रसोई से धुएं के काले बादल छटने लगे और उज्ज्वला बनी उनके सशक्तिकरण का बड़ा माध्यम।
अब खाना बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। मेरे धुआँ उआँ से भी बच जाती हूँ और सिलाई बुनाई कढ़ाई भी कर सकती हूँ और परिवार के भी सुरक्षित रखती हूँ।
कम समय में ही पांच करोड़ का लक्ष्य किया गया हासिल, लेकिन अभी तो बहुत आगे जाना था, इसलिए इस योजना का हुआ विस्तार। अब लक्ष्य बढ़कर हो गया पूरे आठ करोड़। और इस बार इसमें शामिल किए गए गरीबी रेखा से नीचे आने वाले। तय समय से पहले ही इस लक्ष्य को भी किया गया पूरा। उज्ज्वला का सफर लेकिन थमा नहीं है। जंगल, पहाड़, नदियां पार कर उज्ज्वला फिर से तैयार है Pradhan Mantri Ujjwala Yojana दो पॉइंट शून्य के तौर पर। इस बार विभिन्न वर्गों में एक करोड़ नए कनेक्शन दिए जाएंगे उन गरीब परिवारों को जिन्हें पहले चरण के तहत नहीं किया जा सका था कवर। इस बार प्रवासी और गैर प्रवासी परिवारों के लिए है विशेष प्रावधान भी। अब निवास प्रमाण पत्र और राशन कार्ड की बजाय स्व घोषणा का उपयोग कर वे उठा सकते हैं नए कनेक्शन का लाभ। योजना के तहत उपभोक्ता को cylinder, pressure regulator, L P G hose, L P G booklet, L P G stove और पहली रिफिल मुफ्त प्रदान की जाएगी। साथ ही Ujjwala portal W W W dot P M U Y dot G O V dot in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करने का भी है विकल्प। आज उज्ज्वला घर के लिए सिर्फ एक गैस सिलेंडर नहीं है, ये है विजय का प्रतीक उन माताओं और बहनों के लिए जिन्होंने सदियां गुजार दी धुएं के काले बादलों के बीच। उज्ज्वला ने दिलाया है उन्हें उनके हक का सम्मान।
लवकर शेतात जातो आम्ही. गॅस दिल्याबद्दल आम्ही त्यांचे खूप आभारी आहोत.
Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, स्वच्छ ईंधन, बेहतर जीवन।